चैनल देते हैं तो अड़ा सवागता है लास्ट वीडियो दे विच शी के नेक्स्ट वीडियो दे विच शी तो अटे लिए हो कोईशन कोश लेके हमागे जड़े अरिथमैटिक मीन जान अरिथमैटिक प्रोक्रेशन दे बेजने बटो एंसी आर्टी दे वोक्रेशन मौजूद नहीं ने होर बुक्स दे विच ने सो कोश इंपाउटन कोईशन लगपाग आठतों दास कोईशन इस वीडियो दे विच आपपर डिसकस करांगे सो इस ती रिथमैटिक मीन बट्वीन एंड बी एक अरिथमैटिक मीन है दो नमबर्स ए ते बी दे विचकार ते यसी प्रूव करना है प्रूव दैट दिस इकोल दिस वन और दिस एकोल दो दिस वन सो सिंगल अरिथमैटिक मीन यह दो उसी किसे दो नमबरा दे विचकार इंसर्ट करते हैं ताँ ए दी वैली सड़े पास की होंदी है सम अफ तू नमबर्स ए प्लस बी ओवर टू होंदी है देट मींज ए इस एकोल तो ए प्लस बी ओवर टू दोस्तों सी ए प्लस बी ओवर टू ज़री यह सड़ी वैली है इसनो उसी लेफट हैंड साइड दे विचके सबसिक्यूट कर दने है ते राइट हैंड साइड से ट्राइव कर लागे, सो साधी लेफ्ट हैंड साइड की बन जेगी, ए ली वैल्यू से पूट कर दने है, A प्लस B ओवर 2 माइनस A प्लस A फिर साधे पास है, A प्लस B ओवर 2 माइनस B, होल स्कियर में, सो LCM लेलने हैं थे सी, 2 इन 2 A, 2 A होजेगा, सो यह आगया मेरे पास A प्लस B माइनस 2 A ओवर 2 होल स्कियर, इसे तरह हैं आगया, A प्लस B माइनस 2 B ओवर 2 होल स्कियर, सो रिजल्ट की बन दना है मेरे पास, A माइनस 2 A बन जेगा, B माइनस A रहे जेगा, क्योंकर 2 A, इवर D टर्म में साड़े पास, तो 1 माइनस 2 माइनस 1 बनेगा, इसे तरह A भी, यह मेरे पास आजेगा, A माइनस B ओवर 2 होल स्कियर, तो 2 साड़े पास जेड़ा, negative जा, positive दा स्कियर है, सेम ही आन्दा है, सो मेरे पास left hand side, इत्त यह मेरे पास B माइनस A है, चाहे A माइनस B होगे, like 2 माइनस 1 दा स्कियर होगे, ता A 1 स्कियर ही 1 है, 1 नी होंदा, चाहे 1 माइनस 2 स्कियर होगे, ता माइनस वांदा स्केर भी की होंदा प्लस वांदा रिजाल्ट साथे पास सेम ही आना है सो इसनों मैं A माइनस B भी लिख सकते हैं नों चेक करके सो यह मेरे पास की बन गया A माइनस B whole square over 2 square is 4 A माइनस B whole square over 2 square is 4 सो सी दो मैं टर्म सेनों एड़ कर लाने है तो साथे पास रिजल्ट किया जानता है सो साथा जल्ड़ा डनॉमिनेटर अब राबर है सो प्राइड टर्म साथी एड़ होजेगी 2 times 2 1 is 2 2 2 is 4 साथे पास की आगी है राइट हैंड साइड आगी है सो यह साथा की है दिस इकोल तो राइट हैंड साइड A माइनस B square over 2 सो हाफ चाह सी अगे लेख दिए इसनों इस तरह भी लेख सकते हैं सी 1 over 2 A माइनस B whole square सो इसे तरह साथे पास सेकंड पार्ट है 4 into A माइनस A साथी यह रिथमेटिक मीन है 4 A माइनस B सो इसे इत्थे A दी जड़ी value है वो substitute कर सकते हैं A बाड़ी A इस जगाते है question सेम है साथा सो यह मेरे पास की बन जेगा 4 left side दे उपर A माइनस शोटी bracket पालाने है आसी A plus B over 2 इस दार रीजन नहे है क्योंकि जदो उसी minus sign bracket open करने है दुनना दे sign ही जड़ी है चेंज होने ने मैं bracket use नहीं करूंगा तै कला A दे नाल साथ तो गलती नाल sign आजेगा इसे बीदा साइन में भी यसी चेंज करना पर लजी है सो बैट रहागे यसी bracket यूज करीए A दी सारी value substitute करने है A plus B over 2 minus B सो इत्ते सन्नों else ही बिलना पाएगा सो यह की बन गया है मेरे पास 2 into A 2 A minus A minus B over 2 इसे तरह थे 2 into B A plus B, 2 into B minus 2B over 2 सो A मेरे पास बन गया 4 multiply 2 A minus A, A minus B over 2 A, B minus 2B is minus B over 2 सो 2, 2 into 2 is 4 इसे पास बन गया है सो A minus B square सो A ही सार्डा second part दा right hand side है this is equal to right hand side hence prove सो दोस्तों इद्दा दे question जड़े ने NCRT जड़ी साठी बुक है वोदे वेच मिसीं सी सो जेकर तुसीं फर्दर किसे competition दी त्यारी करनी आता है वोदे वास्ते सानु ना question आदी जरूरत है सो एदे नाड़ दे कुछ और question जड़े हैं आसी अगे discuss कर दे है सो next question दे विच साठे पास दो means ने if A1 and A2 are two arithmetic means दो ने between two numbers A and B then prove that सो दो means असी insert करनी आने A1 ते A2 सो सानु value find करनी पहेगी A1 ते A2 ती फिर से यह थे value जड़ी आपट कर सकदे हैं ते right hand side drive कर सकदे हैं सो जे मैं A ते B इना दे विचकार दो arithmetic means A1 ते A2 insert कर दे हैं तो मतलब की होया कि यह दो arithmetic means होगी है ता है मेरे पास AP दे विच एक होगी KP होगी न arithmetic means insert करनी तो पास साठे पास की बन दिया है AP ता है साठी होगी second term सो second term दे लिए formula की होंदा है A plus 1D सो ए ता सानु पता है सानु common difference नहीं पता है कि common difference की है सो वो सानु B define करना पाएगा सो इसाठी है first, second, third, fourth सो T4 की है साठा B है सो इस दिली formula की हो सकता है A plus 3 into D सो A ता given है A साठा A ही है सो B भी given है सानु इस भी term पता है सानु साठा variable की है इत्थे D है क्योंकि जो सानु इत्थे given होगे question दे which A and B उननों सी मन के चल दें के constants ने सानु पता ने सो missing की है साठा D D साठा variable है X जीनों सीपाया साग दें सो A मेरे पास किया गया B minus A is equal to 3 D सो D मेरा की बन गया D is equal to B minus A over 3 सो common difference मेरा हो गया B minus A over 3 सो second term T2 जोड़ी के A1 है एक ही बनेगी A plus 1D सो जिनना arithmetic mean होंता है ए बाड़ा उननी यहीं साठे पास D या हों दियाने ऐसी पहला में सिखे आए सो D दी value में थे put कर देना है A plus B minus A over 3 3 into A 3A plus B minus A over 3 सो 3A minus A की बनेगा मेरे पास 2A plus B over 3 सो A मेरा हो गया है सेकंड टर्म तो फर्स्ट अरिथमेटिक mean A1 इसे तरह सी A2 फांइट करांगे A2 देली फार्मूला की होएगा A plus 2D क्योंके हो करी है साठी third है first, second, third सो A तासा नों पता है तो 2 into D लेना D साठे पास है B minus A over 3 सो साठी second term second mean जिड़ी है third term है तो second mean है एक ही बनेगी मेरे पास A plus 2 into B 2B minus 2A over 3 सो इत्थे सानों LC है बलाणा पाएगा सो यह मेरे पास की आजेगा 3A plus 2B minus 2A over 3 सो 3A minus 2A के नहुंदा है साठे पास A plus 2B over 3 ता है साठे पास second mean ते AP धी third term दी साठे पास value आगी है सो A1 ते A2 दो में साठे पास आगे ने तास ही A1 ते A2 दी ज़़ी है values ने वो left hand side पूट कर दागे ते सी चेक कर लाँगे साठे पास right hand side अंधी है जा नहीं अंधी इसे तरह आए थे यह ता easy हो हो गया काफी सिर्फ sum up भी करना है सी A1 ते 18 तो सी left hand side दे विच A1 ते A2 दी value ज़़ी substitute कर लाने है A1 साठे पास आया सी 2 इंटू A प्लस B ओवर 3 माइनस A2 साठे पास आया सी A प्लस 2 B ओवर 3 सारी द्याड़े द्याड़े कवर दी ब्रेकेट इसे तरह A साठे पास 2 इंटू A2 A2 है साठे पास A प्लस 2 B ओवर 3 माइनस A1 A1 है साठे पास 2 A प्लस B ओवर 3 ते इसनों सीखी कर दना है लास्ट साठी प्रेकेट हो गी है सो देखो denominator सारी है ने सेम ने easily add subtract हो सकते ने सिर्फ 2 देना ला मल्टीप्लाई करना है सी 2 इंटू 2 4 A लस 2 B माइनस A माइनस 2 B common denominator 3 इसे तरहा 2 इंटू A 2 A लस 4 B माइनस 2 A माइनस B ओवर common denominator 3 सो A साठे पास किया गया 4 A माइनस A बन गया 3 A ते 2 B 2 B cancel out हो गया इसे तरह 2 A ते 2 A cancel out हो गया 4 B माइनस B बन गया 3 B ओवर 3 ओवर 3 3 3 3 cancels out ते साठे रिजल्ट किया गया A इंटू B इस साठे किया right hand side so hence गुरू इसे तरह second part है साठे पास उस दे भीच भी असी A1 ते A2 गया values जड़ी पुट गर लेने है so उस दे भीच left hand side साठे पास की गिवन सी a1 प्लस a2 is equal to a plus b. So a1 असी थे पुट कीता सी 2 a plus b over 3. ते a2 साथे पास सी a plus 2b over 3. So denominator जड़ा है. कॉमन है लेफ्ट हैंड साइड दे विच. So 3 लिख लेने हैं. ते उपर साथे पास 2a plus a. जड़ों सी नहीं आड़ा हैंगे 2a plus a बने गया 3a. b plus 2b बने गया 3b over 3. So common लेलन है 3 यह अपर. विच लेगा है साथे पास a plus b over 3. So यह साथे पास आगया a plus b. यही साथे राइट हैंड साइड है. So असी राइट हैंड साइड जड़ी है ड्राइब कर लिए है. So this is equal to rhs. राइट हैंड साइड हैंस हैंस प्रोवड. So असी लेख देने हैंस प्रोवड. दोस्तों एक competition अग्जाम देविच साथे पास question आजन दा है कि some find three numbers in AP. So हुन तक कसी हैं टैंथ क्लास देविच concept यूज कीता है. उदेविच अपी दे नंबर simply suppose कर लेने हैं कि फस्ट तर्म है, सेकंड तर्म है, A, B, C, J, X, Y, Z है इसे पास प्लस वांदेविच अग्डिशन देविच अग्डिशन देविच ता उथे असी एक specific concept यूज कर देए कि जन्हों three numbers in AP आजान ता AP दे numbers नों किमें suppose करना है, पहले हमें central numbers suppose कर दे हैं, A, एक number difference बदा के लेना है, A plus D, ते दूसरा number D कटा के लेना है, A minus D, So three numbers in AP, ये साथा first number हो गया, ये second होएगा, तो ये साथा third number हो गया, ये 10 numbers जदो उसी चूज करने ने, AP दे विच हमेशा इस तरह चूज करने ने, central number ले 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 पहला, A, उस दे विच difference एड़ कर लिया, एक number कुछ add-on कर लिया, तो उन्हें difference सब्ट्रेक्ट करता, कटा ले या सी, तो ये साथे की बन गए, AP बन गए, देखो D दा difference है, ये बिचे D जोड़े, A आ गया, D जोड़े, A आ गया, इदा फैदा की है, ये फैदा की है, क्योंकि इथे साथे पास sum अधाता है, sum is 21, जो तो मैंना तिनना number ना sum करांगा, तो D दे नल, D cancel out हो जेगा, साननों directly A पता लग देगा, क्योंकि के थे conditions ही एतना दियाने, कि साननों जोड़े AP दे number ने, वो इस तरह ही suppose करने पहनगे, so suppose these three numbers are in AP, तिन नमबर AP दे ने, ताब first condition की है, sum is 21, so by first condition, sum, sum की है, 21, so जो जो मैंना तिनना number नों इस तरह स्पोर्ज कीता है, तिनना sum लमाँगा, ताँ A minus D, plus A, plus A, plus A, plus D, ये first number, second, third, is equal to की आना चाहिए, 21 दे, so D की हो जेगा, cancel out, so जो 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 भी तिनना number आगे, ता हमेशा एस तरीक के दे नाल जोड़े AP दे number ने हो, suppose करने है, ये method तो नों याद करना पाएगा, so A, A, A के ना बन गया, 3A is equal to 21, so 3, 7 is 21, so A की बन गया, 7, बन गया, so एता तेन नंबर ने, जे 5 आजा जान फेर, और नंबर दी गल करने है, ये पाँता है, जे 5 आगे, ता 5 दे बिच्च सिए, A तो शुरू करने, equal A plus D, equal A plus 2D, अगे तक, एसे तरह A minus D, ते A minus 2D, means, center A तो start कर लिया सी, D plus कर दे जाने, D minus कर दे जाने, ए 5 दी condition होगी, 7 दी भी लै सकते हूं, तो अटे देट पैंड कर दे हैं, ते, मेभी 5 नंबर ना प्वेश्चन आजे, 7 आजा ता रेर लिया कर दे आ, ये नहीं आज तक, बट 5 वोला, 5 दे लिद दूसे ये लै सकते हूं, so second condition की है, product is 315, so गुणा कर लिया ने तिन्दानू अप्पा, ते second condition दे बिच प्रोडाक्टा साथे पास, product is equal to 315, so multiply कर लाने तिन्दानू, a minus d, a, a plus d, so a minus d into a, into a plus d is equal to 315, बट a दी तर सानू, value पता लग ये 7 है, so ये बनगे है, बरे पास, 7 minus d into 7, into 7 plus d is equal to 315, so 7 ते हिलाज में ही cancel होना चाहिदा है, जे cancel नहीं हो रहा है ता समस्ते है सड़े वास्ते, बट easy है, 7 ते cancel हो जाएगा, होना तो चाहिदा है, so 7, 4 is 28, 3, 5, 7, 5 is 35, ये cancel out नहीं होंदा दा सड़े जड़े नंबर्स नहीं, वो रैशनल बन जानेंगे, थोड़ा question सड़ा अखा हो जाएगा, so अग्गे सड़े पास है, 7 minus d, 7 plus d, a minus d, a plus d, a square minus b square दा फार्मूला बन रहे है थे सड़े पास, so इसनो मैं लेख सकता है, 7 square minus d square is equal to 45, so इसनो सड़े अग्गे solve कर लाने है, so 7 square मेरे पास बन दा है, 49 minus d square is equal to 45, so do e square एदर ले आने है, 45 एदर ले आने है, so 49 minus 45 is equal to difference d square, so 49 minus 45 की हो गया, 4, so 4 के सदा square हो साथ है, 2 दा square भी हो साथ है, minus 2 दा square भी हो साथ है, so d is equal to plus minus 2, so इसनो डिफरेंस है, plus या minus 2 है, so a मेरे पास किया है, 7, so d जाना प्लस 2 है, जान जान माइनस 2 है, so 10 नमबर सी मेरे पास a सी, a plus d सी, a minus d सी, so a 7, जदो d प्लस 2 होगा, 7 plus 2, 7 minus 2, तो 10 नमबर की बनगे 5, 7, 9, इसे तरह जदो मैं d माइनस 2 लेया, so 7, minus minus plus 2 बनगे जाना है, center ते a ही है, 7, plus d, d दी जागा ते की लिखना माइनस 2, ता मूरे 9 आ गया, center ते 7 ही रना है, पिछे की आ गया 5, so a p दोने साइड नो है, इदर नो a p दे जडे तिन नमबर ने, वो increasing order दे विच ने, इदर नो ही decreasing order दे विच ने, क्योंकि इदर नो इदर नो डिफरेंस से positive है नमबर बाद रहे ने, इदर नो difference negative है नमबर जडे ने, कट रहे ने, so इसे तरह देका question जी दे विच साड़े पास, 10 ने जा पांजतू पर ना कोई होर, यह ता odd number ने न, odd number of a p's ने साड़े पास, sorry terms ने in an a p, so जी मेरे पास even number हो, like 4, 6, फिर असी किस तरह जड़ा उना नो suppose करना है, a p दे, terms नो, ओभी अपने discuss कर दे, next question ने बिच, sorry यह question भी साड़े पास, three terms जड़ा ही है, sum of three consecutive terms of an a p, next question दे बिच इसी fourth वड़ा ले लेने, क्योंकि थोड़ी condition जड़ी है different है, मैंने लगे भी discuss करना चाहिए, so three consecutive terms ने, so first a minus d, second a, third a plus d, असी यह दना suppose करना है, है, so condition की यह साड़े पास, sum, sum of a p is 15, so पहली condition थे ही है, first condition की केंगे सानु sum, so sum दे बिच आ गया, a minus d plus a, a plus d, sum is equal to 15, so d cancels out, three into a is equal to 15, so three five is 15, so a सानु पता लग गया, है, first step दे बिच, a की यह साड़े कोड, five है, दूसरी condition की यह मेरे पास, sum of their squares, and sum of their squares is 83, sum of squares, इदा स्केर करना है सी, second condition दे बिच, so second condition की है, a minus d whole square plus a square plus a plus d whole square, sum of their squares is 83, a सानु पता लग गया है, so a दी value तो सी पोट कर दे आगे, so 5 minus d whole square plus 5 square, 5 plus d square is equal to 83, so इत्य सादे पास फार्मूला बनेगा, a minus d whole square, a बनेगा, a plus d whole square, so a square, 5 square is 25, plus d square, minus 2ab, 2 into 5, 2 into 5 into d, plus 5 square is 25, a plus b whole square, 5 square is 25, b square is d square, plus 2ab, 2 into a मेरे पास 5 है, b मेरे पास d, i is equal to 83, 3, so 25, 25, पच्ची, पच्ची, यह ता add हो जानेगे, 13 बार 25 है, so 75, 75 हो गया है, d square, d square, d square, 2 d square, minus 2 into 5 into d, plus 2 into 5 into d, d, जीजे हैं, यह सी minus 10 d है, यह है, प्लस 10 d है, so यह ता cancel होना ही होना है, so this cancels out, so 75 नो सी right hand side ला जाने है, subtract कर दने है, जाके, ते साथे पास left hand side की रहे जाएगा, 2 d square, so 75 नो right side यह सी subtract कर दने है, क्योंकि दर प्लस दे तरहा की होएगा, minus 10, so 1 की रहे गए, साथे पास 8, so 1 की बने गए, 2 d square is equal to 8, cancel out हो जेगा 4, so d की आजेगा मेरे पास, so d square is equal to 4, that means d is equal to plus minus, so d is equal to आगे मेरे पास, plus minus 2, so a p मेरे पास की बनेगी, जो मेरे 10 numbers ने, वो की आणगे मेरे पास, so first मेरे पास a minus d है, second a है, ताँ पेड़ा दी तरहां साड़े पास, 23 ने बन सकते है sequence, a मेरे पास 5 आया सी, जे मैं d plus 2 लेलां, ताँ 5 plus 2, ते 5 minus 2, तांसर की आउगा 3, 5, 7, ते नमबरे बनेगे, ते जी मेरे साम करा साथ 5, बारा ते न 15 बनेदा है, ते सकेर आदा साम इनाद 83 बनेगा, ते इसे तरह जेकर मैं d minus लेला मात आंसर की आएगा, 7, 5 and 3, तो साड़ा आंसर की है, ये 3 numbers ने, 3 numbers आरे ने एपी, कि सम की है न, ते 15 है, ते सकेर साथ उसाथ इन जाए, ये पच्ची है ते 9 है, ता अनजा पच्ची ते 9 मिलके साड़े पास बाढ़ देने 83, तो condition साड़े साड़े साड़ा question की है, correct है, next question असे इसे इसे डिस्कूस करांगे हो, 4 numbers in an AP बाढ़े डिस्कूस कर दे हैं, so, ये question साड़े पास है, 4 members in an AP, सम किना साड़े पास 4 है, so, 4 members वसी case transpose कर रहे हैं, और देखो, जे मैं पहला method यूज़ करां, a, a plus d, a minus d, so, जे मैं a method suppose करूँगा, कि एक पास a plus कर दा जा, मैं एक पास a minus कर दा जा, next element जादा मैं इद्धर लिखना पहुगा, या इद्धर लिखना पहुगा, cancel out के मैं होँगा, इथे problem हैं, so, a method से यूज़ नहीं कर सकते हैं, इनो डिस्कार्ड कर दे हूँ, even देविच, so, even देविच यसी की करना है, a minus d, a plus d, 2 members, difference असी 2d दा पालिया, देखो, d तो सिद्धर यसी plus minus 1 तो, सिद्धर प्लस बानते चलेगे, यसी number line दीगाल करीए, 0 इथे minus 1 है, a किया plus 1, इथे तो सिद्धर यसी इथे चाड़ मारती है, so, 2, 2 d यां दा फर्क पालिया, next number इदर किया हुगा, 2 d यां दा फर्क पालिया था, a plus 3d बानतो होगे, किया हुगा, 3, इद्धर भी बानतो होगे, a minus 3d, देखो, इथे बिचल्दा डिफरेंस है सी, common difference जिड़ा ले आए, वो d ना लेकर 2d ले रहे है, minus 3 तो गए यसी minus 1 ते, minus 1 तो गए यसी plus 1 ते, plus 1 तो गए यसी plus 3 ते, जो जो दो सीननों add करांगे, minus 3, plus 3 कट जेगा, minus d, plus d कट जेगा, तो साथे पास a d value जोड़ी और first condition चाहिएगी, so a साथे numbers ने, four numbers in, let four numbers in a p, a साथे चार terms ने a p ती ती है, so sum किया, first condition किया, sum, sum किया रहे है साथे पास, four, so जो दो सी सारे नों add करांगे, a minus 3d, a minus b, a plus d, a plus 3d, इस सारे मिलके की बनागे, four, so three minus दाए, a plus दाए, a minus है, a plus है, ता a की नी बर आगे साथे पास, four times a is equal to four, so a की बनागे साथा, one, so a 1 हो गए साथ, यस तो बाद second condition किया है, and their product is 385, इननों सी multiply कर लाए, ते साथे को प्रड़क्ट किनना आदा है, 38385, so second condition किया है, multiply कर लाने सी, a minus 3d, multiply by a minus d, a plus d, ते a plus 3d, multiply कर लाए, तो बाद किनना आदा साथे पास, 385, so जो मैं ते आनल दिखा, ता a minus b, दा फार्मूला साथे पास है, कि इते है, a plus b, same terms ने, एक बार add हो रही है ने, ते एक बार subtract हो रही है ने, जो इनना दोनों compare करां मैं, a minus b, a plus b, ता एक दोनों जो दोसी कठे गरां, कि तो साथे पास फार्मूला बन जेगा, a square minus b square, 3d square किनना बनेगा साथे पास, 3 square is 9, 9d square, इस तरह हैं कठी पहें ने, a minus b, a plus b, that is, a square minus d square is equal to 385, पहला दे question आनों थोड़ा question जिड़ा है, एक खाए, lengthy भी होजेगा, क्योंकि साथे पास square जे विच वैलियूज आगी हैंने, a यसी किनना बूट करना है, 1, तो इत्य ता बन नहीं आज़ना है, 1 square is 1, 1 minus 9d square, इस तरह 1 minus d square is equal to 385, so इत्य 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 साथे ड़ा question है, पहला दे तरह सेम है almost, 9 आदे बिच कोई formula बन दे है, सो सनुने नों multiply ही करना पहना है, होर साथे पास कोई alternate है नहीं है देखो, कोई formula नहीं बन रहा है, bracket same नहीं है गिया, ता होर सी कोई value substitute नहीं कर सकते, 1 into 1, 1, 1 into d square, d square minus 9 into 1, minus 9 d square, minus into minus, plus 9 d raise to power 4, जाद उसी a से square देना नों multiply करना है, ता पाबरा की हो जाना गिया, add up हो जाना गिया, 1 into 1, 1, 1 into d square, d square, फिर ए मultipिला होएगा, 9 d square into 1, 9 d square, 9 into 1, 9 negative into negative, positive d square, d square, d square, d 4 हो गया, 3, 85, सो यह साथे पास एक तरह नला quadratic equation बन गी है, गलब यह by quadratic है, power 4 है दी, इन्हों उसी quadratic दी बिच, convert कर सकते हैं, like this one, 9 d raise to power 4 में अगे लिख लेने, 9 minus 9, minus 1 हो बन गे, minus 10, d square, plus 1, 3, 85 बिदर ले ले, उसी minus 3, 85, equals 0, इस हाटे पास, quadratic दी फार्म दी है, d raise to power 4, d square, a constant, रहां, प्रसाटे को लिख लेकोड़रेट हो दी हो, इद्दा हो दी है, x square, plus x, plus 1, something इद्दा, so मैं इसनो, convert कर सकते हैं, quadratic दीब, जो मैं d square, नो कुछ नमा नमबर, पुट कर दा, अगे कल कर दिया, so a, ए मेरे पास पर ना, a, d square is equal to, कोई नमा नमबर, x, फोट कर दाने है, so a, 9, इस square दा, square है, d square, raise to power 2, की बनेगा, d raise to power 4, बनेगा, so d square, नो मैं की पर ना, x, so ये बनेगा, x square, minus, 10x, minus, 384, equals, 0, so दिखो, यसी इक्वेशन, इसनों सी, quadratic देविच, convert कर ले, so a, quadratic equation, solve करना बास दे, सानों, first number, लास्ट दान, multiply करना पएगा, तब, product करना चाहिए, साड़े पास, 9, into, 384, so इसनों सी, multiply कर ले, इस साड़ा बनेगा, almost, 3, आचो के, 6, 72, 35, 39, 29, 32, 34, 34, 34, 35, 36, so साड़ा प्रड़क्ट आणा चाहिए, ओहो आणा चाहिए, 3,456, आस ही, middle term नों, स्प्लेट करना है, कि, difference था, 10 होबे, दो नंबर से बिच, ते, प्रड़क्ट ये होबे, सो जो मैं, जे कर मैं, अंदाज्जा लोना होगे, ता 55, 60, 33, 33 होँदा है, तेना दे डिफरेंस के ने दाए, 10 आए, सो, तेनना हज़ार तो बद जाईदा है, सो, जिनना दा प्रड़क्ट पे छे, 6 आजबे, सो, 44, चाहँट हो सागदा है, 25, 55, इना दे करीब दोना दे विचो की, एक ज़री वैल्यू आ हो, सही होनी चाहिए दिया है, सो, जि मैंनों मुल्टी प्लाई करके चेक करा, चरंजा गुना चाहँट मेरे पास आएगा, 3, 4, 5, 6, तोसी चेक कर लो, सो, एस तरीके नाड़, तुसी, प्रिफ्रेंस दास दाएए, साथे पास आगा, 64 दे 54, इस यह दिया है, ट्रिक्स ने तो अन्नों तो अड़ी प्रेक्टिस दे नाड़ ही आना गिया, so minus 64 x plus 54 x minus 384 equals 0 so इना दे बिच्चकों तो कुछ common आनी रहा है so x common 9 x minus 64 इत्थे सदे पास 6 common आ रहे है plus 6 common so 6, 9 is 54, चीक मुचीक 36, 64 is equal to 0 so इना रैक्ट सेम बन गिया ने 9 x minus 64, x plus 6 is equal to 0 so जाता है a 0 है so 9 x की आ गया मेरे पास 64 आ गया so x की आ गया मेरे पास 64 over 9 इत्थे मेरे पास की आ गया x plus 6 is equal to 0 x की आ गया माइनस 6 so मैं x की लिया सी d square ए बढ़ा so जिदो मैं इत्थे d square पुट करांगा ताई मेरे पास complex number बन जाएगा so इत्था possible नहीं है a जैसी से लेपस्च पड़े है नहीं होना तक ते a हो गया साथे पास d square is equal to 64 over 9 so a हो साथ दा plus minus 8 over 3 दा square so d मेरे पास की ना गया plus minus 8 over 3 so सानों difference पता लग गया है ते साथे पास first term भी आ गया है a भी सानों पता लग गया है a साथे पास है a साथे पास है 1 so वसी चार ज़ड़े है a पी दिया है terms नहीं हो find कर लेने है so first साथे पास c a minus 3d so that means 1 जि मैं plus 8 over 3 मैं minus 3 into 8 over 3 3 cancels out so यह की है जिगा मेरे पास 1 minus 8 that is equal to minus 7 so जिदी साथी a पी है वो स्टार्ट होएगी minus 7 तो so next term मेरे पास ही a plus d sorry a minus d so next term मैं मेरे पास a minus d so a मेरे पास 1 है ते d मैं चूज किता है 8 over 3 plus 2 so 3 1 is 3 minus 8 over 3 that is equal to minus 5 over 3 so जिदी होगी है second term t2 ते पास 3 term मेरे पास a plus d so that is equal to 1 plus 8 over 3 so 3 into 1 is 3 plus 8 over 3 that means 11 over 3 so a होगी सदी t3 the t4 c मेरे पास a plus 3d so a बना जेगा 1 plus 3 times of 8 over 3 3 cancels out so a कि आगा 1 plus 8 is equal to 9 so a होगी है so a होगी है मेरे t4 so 4 term मेरे पास आगी है ने first है यह मेरे पास minus 7 दोसरी है minus 5 over 3 तीसरी 11 over 3 ते चौती है 9 तो जदो वासी d जड़ है negative लेके चलनागे negative value पुट करेंगे minus 8 over 3 एहर वरसदी पे चार्ज देगे साठे पास 4 values so साठी है चार्ज लिए required AP लिए terms ले वो इने minus 7 minus 5 over 3 11 over 3 and 9 so next question साठे पास फिर तो अपने 4 AP स्दा ले आए 4 terms ले एपी देविच so दोस्तों अपना एक की सदा आता है कि जे कर math रखे आए न ता ए नहीं है कि formalities से एक रखे है जे त्यारी करनी है महत दी तबदी अगरो otherwise करो ना math में शड़ दो so ए नहीं है कि साठे पास कोई नमी problem आगी है ए बुक दे विच नहीं है यह इस बुक चाहिए दूसरी च नहीं है साठे पास जो plus one plus two होदे विच साठे पास syllabus है साठे कोड़ AP है arithmetic mean है तो होदे विच लग लग जड़िए different minor जड़ियां topics ने like three terms लई यह four terms लई यह AP broad concept है को तक किसे भी तरह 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 तो नहीं आ सकते है सो हर तरह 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 ती त्यारी तो नहीं करनी पाएगी so ए सठे़ पास four बड़ा है question एस तो बस तरह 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 question होड़िया जी दे विच साथ ही यह कर एबी सी एपी दे विच ने तो होड़ टर्म किस तरह एपी दे विच प्रूब कर सकते हैं वह बड़े क्वेश्चन से डिस्कस करांगे तो मेरी कोशिश है कि मेरे स्टूडेंट्स जड़े ने वह हर अस्पेक्ट तो प्रपेर होने चाहिए देने कंदनों कोई भी प्र दे एप्लस दे एप्लस ठीडी शीह ने यह शेख पी हाटे हैं तो सम्ट 20 ए फस्ट कंडिशन से सम्ट लेने जाए के लिए असे मेरी ऑलत लाके अने तो फ्री डीड्य प्लस a is equal to 20 so a की आगया 4 5 is 20 a find हो गया सब्सक्राइब second condition की है sum of whose squares is 120 so उसी square भी करना है ते sum भी करना है so a की मेरे पास की बनेगा sum of squares second condition की है मेरे पास a minus 3 d the square देखो एस square दे भी चे रहे जना है क्योंकि sum है पिश्री पर product सी a करके d d power force ले गई बट असे बार सारे को sum करना है ते कीनू करना है square हो square जे रहोगा a minus d square a plus d square a plus 3 d square sum करना जाए the square is 120 क्यांड तो पाप किया कि a square होएगा d इत्थे भी square होगा इत्थे भी square होगा इत्थे भी square होगा power force नहीं जाओगी last question दीद रहाँ so a दी value पूट कर लाए ने आसी 5 minus 3 d square 5 minus d square 5 plus d square 5 plus 3 d square is equal to 120 so a minus b square a plus b square दो ए फारूले लगने ने so a आगे है मेरे पास a square 25 15 square 10 square 9 नाड़ किया होगा d square a b होगया minus 2 into a into b इसा दी फर्स टर्म होगी है plus a minus b square 5 square 25 b square d square minus 2 into a into b plus 5 plus d एदे बर गये सेम सिर्फ प्लस a भी आने प्लस 2 a भी 2 into 5 into d आब आदी तर्म ही निचे लगने ने एदे बर गये बिलकुल सो यहाँ है 25 प्लस 90 square minus इसे प्लस आने 2 into 5 into 3 d equals 120 सो लाइक टाम्स चीडियान यहोँ जेकर minus sign दे बिच ने कट जण गया पकी add हो जण गया देखो 25 25 25 25 चार जगए ता पच्ची चोके कि नहां दा साठे पास 9 d square 1 d square 10 11 29 20 d square सो यह गया 2 गुणा 5 गुणा 5 दूनी 10 ती 30 d 2 into 5 10 d minus 2 into 5 plus 10 d 2 into 5 d plus 30 d is equal to 120 30 d 30 d 10 d 10 d 10 d रहकी के सठे पास 100 100 दा नूतर जाके सी subtract कर दने 20 d square 20 20 d square is equal to 120 minus 100 that is equal to 20 20 d square की दे को लाग्या 20 सो मेरे पास टर्म सी a minus 3d a minus d a plus d थे a plus 3d सो a मेरे पास 5 है जद में plus 1 लंगा d 3 into 1 3 minus 1 5 plus 1 5 plus 3 into 1 3 सो टर्म्स की बंगे हैं 5 minus 3 2 5 minus 1 4 6 8 सो इस चारे किस दे बिच ने एपी दे बिच ने चारा दा सम मेरे पास की आ रहे है 20 ते स्केर्स दा सम करके तुसी देख लो 120 बंगेगा जदो मैं d यह minus 1 लगा ता ए बड़िया टर्म्स की आड़िया रवर्स दे बिच आड़िया डिक्रीजिंग को तर चाड़िया तो यह सटा की हो गया ए अंसर हो गया इस तो बार सटे पास दोस्तों के अब कंसेप्ट है एपी देविच कि जेकर a b c टर्म्स ने एपी दिया इस ए इन एपी तो जेकर मैं एपी दी किसे भी टरम नहीं सारी यह टर्म्स देविच कुछ एड़ करने हैं इस पास इन एट टर्म्स ने ए ए2 आए ठी ए एक है फ्वर ए ए ए फॉर ए ए फाइफ है सौर यहाण एपिच फिक्स नंबर को शेड़ करने था फाइव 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 व्यड़ी रिजल्टिंग सीक्वेंस बनोंगी वह भी की होईगी AP होगी जहां मैं माइनस कर देया तहां भी resulting sequence की बढ़ नहीं है AP बढ़ नहीं इवन चैहां मैं multiply कर देया या divide कर देया resulting sequence ने की रणा है AP ही रणा है so AP थी हर टरम दे बिच जह मैं कोई fix number add दरा या subtract करा या multiply करा तो या divide करा resulting sequence नहीं है वो की रणी है AP रणी है so ए वाला concept जड़ है अपा यूज़ करके दो तिन questions जड़े है वो डिसकस करांगे इस तो बद so question है if ABC are in AP ABC की रणा है विचने AP चने असी प्रूब करना है B plus C, C plus A, तर A plus B की रणा है विचने AP चने और देखो if ABC are in AP ABC are in AP तो जड़े हैं the common difference होगा वो की होगा D is equal to T2 minus T1 B minus A चाहे मैं इत्तों find करना C minus B दोने की होनगे वरब्र होनगे so A मेंनो की यह given है B minus A is equal to C minus B so मैं प्रूब करना है कि B plus C, C plus A तर A plus B are also in AP इत्नों की ने AP दे विचने so मैं suppose करना है कि AB की दे विचने suppose ज़ने AP दे विचने नहीं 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 मनलोग अपने प्रूब की करना है अपना contradiction प्रूब कर सकते हैं कि B plus C, C plus A are in AP suppose तो मैं अपने प्रूब करने प्रूब करना है suppose B plus C, C plus A, A plus B are not in AP यह AP जी नहीं है कि इतना था common difference ब्राबर नहीं करना चाहिए that means C plus A T2 दे विचने विचने यह मैंस करके देख लाने है सो यह कि आगा C plus A minus B minus C सो यह कैंसल आओट सो A minus B आगा साथे पास यह से तरहां T3 minus T2 कर लाने है A plus B minus C plus A that means A plus B minus C minus A this cancels आओट सो यह आगा B minus C सो यह नहीं नहीं प्रूब करने चाहिए बट गिवन कि यह मैंनो B minus A सो negative sign common है कोई फरक नहीं बढ़ना साथे पास एक ही बढ़ना साथे पास B minus A not equal to C minus B सो जिसन में इदे आपके देखां गिवन मेंनो की है कि B minus A थे C minus B तब रबर ने तो मेरे को लोग आ की रहा है कि रबर नहीं है that means it is a contradiction एक यह एक विरुद्धा पास है जो उसी स्पोर्ज गीटा है वो गलत स्पोर्ज गर लिया है that means B plus C, C plus A की रहे बिचने A पी चने A plus B are in A P एक में थड़ता है A होगे साड़े पास दूसरा second concept की है साड़े पास A, B, C are in A P मैं की करदा है असी होने पड़े है किसी कुछ भी add करी है कुछ भी subtract करी है एक fix number the resulting sequence की हों दिया है A, P दे बिच हों दिया so मैं की करदा है subtract कर देना है A, P, B, C from these terms इना दे बिच्चों अपना की करदे है A, B, C जड़े subtract करदाने है जो साड़ा answer है सी उसलों तो ड्राइब गीती है चीज़ा so A minus A plus B plus C minus करदाने है B minus A plus B plus C minus करदाने है C minus A plus B plus C so minus करदाने तो बाद भी यह की रहेगी R, N, A, P रहेणी A, P ही है so जो जो तो मैं subtract करांगे तो मेरे पास किया होगा A minus A minus B minus C B minus A minus B minus C C minus A minus B minus C R, N, A, P किया है A, P जिने so A cancel out B cancel out इसे तरह C cancel out so मेरे पास किया है minus B minus C minus A minus C तो इसे आगे मरे पास A minus A minus B R, N, A, P so result दे विछ मैंनों की चाहिए यह थे मैंनों B plus C चाहिए तो A plus C चाहिए तो A plus B चाहिए मैं की करते हैं माइनस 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 देना ओला मल्टिप्राई कर लिया so minus into minus B plus C बन जेगा A plus C बन जेगा ते A plus B बन जेगा so B plus C, C plus A, A plus B, R, N, A, P देखो असी दुन नहीं मैथड़न देना नहीं डिसक्रस कर लिया है जड़ा तो अन्नों इजी लगदा है तो उसी दुन नहीं कंसेप्ट यह यह यूज कर सकते हूं question देवेच so यह दिन आना दा एक question यह दो question आसी हो discuss कर लाने है so दोस्तों जो असी प्रूव करना है इसनों उसी suppose मान रना है कि true है असी ओल्ट नहीं मान दे suppose है A P देवेच चाहिए तासी किसे बाइड रिजल्ट दे पहुंच के देखना है कि इसी पहुंच सकते हैं so if this is an A P तो common difference की होना चाहिए बरबर होना चाहिए A so जे A P देवेच नहीं तो common difference की होगा बरबर होगा so इत्तों से इसनों add up करना है B into B square plus B C इसी तरह minus A C minus A square over A plus C B plus C equals इसी तरह I said C into C C square plus A square minus A B minus B square over A plus B into C plus A so A plus C A plus C दुनों से इसनों तक इसलोट होजेगा so जो मेरे पास बाक्की टर्म सो बचकी होगीन है तो इसनों मैं B square minus A square नों कठा कर सकता है B square minus A square इसनों मेरे पास C common है plus C जेकर common है पिच्चे की रहे हैं मेरे पास B minus A over B plus C equals C square sorry साथे पास C into A थे C A आना है not square आना है C into A so C square नों मेरे पास C common आ रहे है A so plus A common पिच्चे की रहे है C minus B over A plus B so A मेरे पास A square minus B square दा formula है so मैं इसनों की लेख सकता है B minus A into B plus A plus C into B minus A over B plus C is equal to इसे तरह है A minus B A plus B plus A into C minus B over A plus B so जे A P दे पिचने तरह true होना चाहिए है so इत्तों मेरे पास B minus A common होना है इत्तों मेरे पास C minus B common होना है so common ले लेने हैं so B minus A common विच की लेगे B plus A plus C over B plus C equals C minus B common विच की लेगे इत्ते C plus B इत्ते लेगे साड़े पास A over A plus B so A वाड़ी जे ली bracket है A, B, C, A, B, C A की सेम है A की होजेगी cancel out so remaining terms लेख लेने हैं आप आप so जो remaining terms ने साड़े पास इंदन उसी cross multiply कर लेने हैं so B minus A into B plus A लिख सकते हैं A मेरे पास की बन गया B minus A into B plus A लिख सकते हैं इसे तरह C minus B into C plus B लिख सकते हैं so A minus B A plus B the formula बन गया A square minus B square इसे तरह C square minus B square विच इसे तरह C square minus B square so यह साड़े पास कित्थों हैं जितों आसी suppose करके चले सी these are in AP जिकर वो AP दे विच ने तो साड़े को लेका valid result रना चाहिदा सी जैसी opposite suppose करके चल दे के है AP दे विच नहीं ने तो साड़े पास एथे not equal आ जाना सी जैसी पहला ही उसता ओल्ट लेगे चले यहां suppose यह AP जो नहीं है गेता है इसे not equal है इसे equal है तो साड़ी contradiction हो जेगी means साड़ी जो वोसी suppose कीता है वो गलत हो जेगा so किसे भी वेदे विच तुसी नहीं की करना है AP दे विच प्रूब करना है एक है सकते हैं आपका so it true है that means A over B plus C B over C plus A and C over A plus B are in AP so common difference लेके तुसी प्रूब कर सकते हो जहां जहां तुसी कुछ add करके subtract करके multiply करके किसे result दे पहुंच सकते हो कई method में तो अमीदे दोस्तों तो अनुजड़े questions ने जो के NCRT दे बुक दे बिच नहीं ने इंपोर्टन ने यह समझाए होंगे तो जहकर वीडियो अच्छी लगए ता फ्लीज वीडियो नो like ते शेयर ज़रूर कर देओ जहकर तो अड़ी किसे भी तरहां दी तो अड़ी कोई क्विरी है एस टॉपिक ते रगार्डिंग किसे भी तरहां दर फीड़बैक है ता प्लीज कॉमेंट सेक्षन दे पर जाके कॉमेंट जरूर करया करो जहकर तो से जी तक मेरे चैनल नों सब्सक्राइब नहीं कीता है वो साथी जिड़े टॉपिक ता समझ देने वीडियो ता देख देने बट अजे तक सब्सक्राइबर नहीं बढ़े ने सो उनना नों रिक्वेस्ट है कि यो चैनल नों जुरूर सब्सक्राइब करने ताके उनना उन्हें टेस्ट वीडियोस दे रेगुलर अपडेट्स जो झाल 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 झाल